prime TV, सच साहस सरोकार।
स्वागत है आपका prime TV में, मैं हूं आपके साथ मयूरी श्रीवास्तव। सरगुजा जिले में तालाब निर्माण के नाम पर भ्रष्टाचार का मामला सामने आया है, जहां सरपंच, सचिव और विभाग के अधिकारियों ने सालों से बने पुराने तालाब को नया बना लाखों रुपए निकाल लिए। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
सरगुजा जिले के उद्यान विभाग द्वारा राष्ट्रीय बागवानी मिशन योजना के तहत बनने वाले तालाब निर्माण में भ्रष्टाचार का मामला सामने आया है। ये कारनामा कर दिखाया है केरजू ग्राम पंचायत के सरपंच, सचिव और उद्यान विभाग के अधिकारियों ने। दरअसल सरगुजा जिले के सीतापुर ब्लॉक अंतर्गत केरजू ग्राम के धोबीपारा में उद्यान विभाग द्वारा राष्ट्रीय बागवानी मिशन योजना के तहत नया तालाब का निर्माण कराना था, जिसके लिए सरपंच ने अपने चाचा के नाम उद्यान विभाग में आवेदन कर स्वीकृत कराया। पुराने तालाब को ही नया बताकर सरपंच और सचिव ने मिलकर 20 लाख टका लिए। वहीं ग्रामीणों ने आरोप लगाया कि सरपंच और सचिव ने मिलकर पुराने तालाब को नया बना 20 लाख रुपए का बदरबाट कर लिया। 2021-22 में सरपंच अपने चाचा फूल सिंह व अन्य किसानों के नाम सामुदायिक तालाब का निर्माण कराया जाना था, ताकि गांव में सिंचाई सुविधा हो और तालाब के आसपास किसान दोनों सीजन की फसल लगा आय में बढ़ोतरी करें। लेकिन सरकार की इस योजना में भ्रष्टाचार कर लिया गया।
तो साहेब, ये पुराना तालाब था, खुदाई उतना नहीं हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा हुआ होगा 1.5-2 लाख का। तो अब स्वीकृति में बता रहे कि 20 लाख। तो गड़बड़ तो पता नहीं, पंचायत में इन लोग निकाल के उधर किधर कर रहे कि अपना खा रहे हैं, इसको तो मेरे को पता नहीं। 20 लाख में सर बहुत बड़ा तालाब बनना चाहिए।
मैं अभी मेरे सोच में तो बहुत ज़्यादा ही भ्रष्टाचार हो रहा है, बहुत ज़्यादा। 2.5-3 20 लाख रुपया का स्वीकृत हुआ है, उसमें 2.5-3 लाख रुपया का खर्चा दिखाई दे रहा है हम लोगों को, बाकी कुछ नहीं है इसमें।
नया तालाब निर्माण के नाम पर पुराने तालाब के मेड़ में मिट्टी डाल लाखों रुपए निगल लिए गए। वहीं उद्यान विभाग के अधिकारियों को इस तालाब के बारे में जानकारी ही नहीं। शिकायत के बाद देखे जाने पर बिना देखे ही अधिकारियों ने किसान के खाते में लाखों रुपया भेज दिए। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि अधिकारी इस भ्रष्टाचार में कितने संलिप्त हैं।
सर, ये मैं तो इस संबंध में अभी नहीं जानता, आपके माध्यम से जो भी अभी जानकारी प्राप्त हुई है मैं इसको दिखवाता हूँ। तालाब में क्या किसान स्वयं खोदते हैं और जो सक्षम अधिकारी द्वारा वैल्यूएशन आता है उस आधार पर शायद पैसा अनुदान राशि उनको दिया गया है ऐसा।
प्रदेश सरकार राज्य में किसानों की आय बढ़ाने के लिए कई योजनाएं ला रही है, लेकिन इस योजनाओं की आड़ में विभागीय अधिकारी मिलीभगत कर योजना की राशि को हड़पने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे। बहरहाल अधिकारी इस पर क्या कार्रवाई करते हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अधिकारी सरकारी योजनाओं के नाम पर लाखों का गबन करते हैं, वही कार्रवाई के नाम पर कागजी कार्रवाई होती है। देखना ये होगा कि क्या इस बार इन अधिकारियों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
अब तक के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम।